नमस्कार दोस्तों हकेन क्रिस आफटेक की concept clearance approach में मैं जी कृष्णा चोहन आपका स्वागत करता हूँ तो आज इस topic पर हम बात करने वाले हैं for loop और यह for loop most widely use होने वाला loop है एक्जाम्स में भी अक्सर पूछा जाता है और कोई भी language हो चाहिए चाहिए जावा, php.net, android, wordpress, zoom, आप कहीं भी इसका use कर सकते हैं और इसका use होता ही होता है तो आप इस concept को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश कीजे तो चली शुरू करते हैं for loop so friends for loop भी हमारा while loop या do while loop की तरह ही multiple times किसी भी sequence of statements को execute कराने के काम आता है और यह starting में हम यहाँ पर तेनो conditions देते हैं तेनो conditions से मेरा मतलब है हम for के साथ लिखते है initialization, condition और increment या decrement यानि कि initialization भी हम code से पहले लिखते हैं, condition भी हम code से पहले लिखते हैं और उसके according जो हमारा code होता है वो execute हो जखता है 0 या उससे अधिक बार तो ज्यादा understanding के लिए हम इसका syntax देखते हैं, syntax बड़ा आसान है for, for के साथ हमने लिखा हुआ है initialization, condition और increment या decrement और उसके बाद code to be executed यानि कि अगर हम for loop का apply करते हैं, for loop लगाते हैं तो उसमें सबसे पहले तो हम initialization करेंगे जैसे कि हमने integer i हमने local variable में ले लिया और यहां पर बता दिया i equal to 0 या i equal to 1 और उसके बाद हमने यहां पर condition देदी, condition जैसे i is greater than or equal to 5 और i++ यह होगा हमार increment, अब यहां पर हम print करा दें, i या कुछ भी हम यहां पर काम करा दें वह हो जाएगा हमारा code to be executed, यानि कि code जो कि हमको execute कराना होगा तो जादे understanding के लिए हम थोड़ा से इसका flow chart भी देख लेते हैं, flow chart भी बिल्गुल simple है सबसे पहले हमारा initialization होता है, फिर condition लगती है, condition के बाद जो भी हमारा statement होता है, वो statement follow करता है यानि कि statement execute होता है, उसके बाद increment होता है, या decrement होता है, यानि कि update होता है हमारा, उस variable की value में जो भी हमारा variable define होता है और उसके बाद दुबारा से condition चेक करता और यही चलता रहता है जब तक हमारी conditions false नहीं हो जाती और अगर हमारी condition false होने की condition में हमारा ये loop for loop से बाहर आ जाता है जो भी हमारा control होता है program का और एक छोटे से program की help से मैं आपको इसको समझाने की कोशिश करता हूँ आशा करता हूँ आपको program की help से बिलकुल अच्छे से for loop समझ में आ चुका होगा तो चलिए बनाते हैं program for loop का तो सबसे पहले header file include कर नहीं है मैं दोनों header file include करा रहा हूँ यहां पर hash include htdao.h hash include koneo.h और उसके बाद मैं void main लगा रहा हूँ main function apply कर रहा हूँ पहले garbage उसको अटाकर यहां पर 0 आ चुका है clear अभी क्या कर रहा है मैंने आपर clear skin apply कर रहा हूँ उसके बाद मैंने आपर for loop लगा चुका हूँ ठीक है for loop में मैंने initialization दिया i equal to 1 उसके बाद मैंने condition दिया i is less than or equal to 10 और i plus plus ठीक है i में increment अब उसके बाद क्या है मैं इस i को print कर देता हूँ तो देखे मैं यहां पर print के लिए statement लिक रहा हूँ printf percentile d और i selection लगा दिया जिससे की next line में print हो अब उसके बाद get ch apply कर दिया है और यहां पर मैं program को बंद कर देता हूँ चलिए इसको compile करके देखते हैं देखिए compile होने पर कोई भी गलती नहीं है अब इसको run कर लेते है और प्लस f9 देखिए 12345678910 यहनकी हमारा for loop चल चुका है और इसने value 1 से लेकर जो condition थी 10 तक की वहां तक का counting print कर दिया है और यह count यह सब dependent करता है अपकी condition पर अगर यहां पर condition में 10 कीज़ेगा 100 लिख देंगे तो 1 से लेकर 100 तक की counting print हो जाएगी तो यह था हमारे एक बहुत simple सा example for loop का आशा करता हूँ आपको समझाया होगा So friends, यह बहुत ज्यादा important concept था for loop जो कि मैं आपको बहुत ही simple तरीके से समझाने की कोशिश किया अगर आपको यह पसंद आया आपको for loop समझ आया तो please hit like कीजिए और अपने friends के साथ share कीजिए किसी भी problem होने की या फिर doubt होने की condition में आप हमको comment करके बोल सकते हैं और अगर आपने यह चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है friends तो please इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह मैं था जी कृष्णा चौन, thanks for watch this video